साथियों जो कोई जब कोई अपनी मदद खुद कर सकता है तो आप उसे सेब्शर्विशन कह सकते हैं लेकिन जब कोई दूसरों की मदद करने में सक्षम होता है तो वो सिल्फलेस होता है ये बात व्यक्तियों पर ही नहीं बलकि राष्ट्रों पर भी लागू होती है इसलिए भारत ने बीते वर्षों में सेब्शर्विशन से के साथ साथ सिल्फलेस्ट देश की पहचान को भी शशक्त गिया है तिरंगा लेकर हम जहां भी पहुंचते हैं वहां एक आश्वासन मिल जाता है कि अब भारत की की में आ चुकी है तो हालात ठीक होना शुरू हो जाएंगे और जो सीरिया का उधान बताया कि जो बक्सेक में जो द्वज लगा था बक्सा उल्टा था तो ओरेंज का रग नीचे था केसरिया रग नीचे था वहां के नागरिक ने उसको ठीक करकर के और गर्व से कहा कि मैं हिंदुस्तान के प्रतिक आधर से धन्वात करता हूँ तिरंगे की यही भूमे का हमने कुछ समय पहले यूक्रेन में भी देखी जब भारतिय नागरिकों के साथ साथ संकट में फसे अनेक देशों के साथकों के लिए भारत का तिरंगा ढाल बना आपरेशन गंगा सब के लिए आशा बन करके उसने एक बहुत बड़ी एक मिसाल कायन की अफगानिस्तान से भी बहुती विप्रित परिस्तितियों में हम अपनों को सरकुषल लेकर के वापिस आए हमने ओपरेशन देवी शक्ति चलाया हमने यही कमिटमेंट कोरोना वैश्विक महामारी में देखा अनिस्चित्ता भरे उस माहुर में भारत ने एक एक नागरी को स्वदेश लाने का बिड़ा उठाया हमने दूसरे देश के बहुत से लोगों की भी मदद की यह भारत ही है जिसने दुनिया के सैंकडो जरुरत मन देशों को जरुरी दवाए बैक्सिन पहुंचाई इसलिए आज दुनिया भर में भारत के प्रती एक सद्भावना है